अक्सर कई लोगों को खाने के बाद सीने में जलन हो जाती है। इससे लोग गैस का दर्द समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। मेडिकल की भाषा में इस समस्या को हार्ट बर्न कहा जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हार्ट बर्न की इस परेशानी को हल्के में नहीं लेना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि हार्ट बर्न की वजह से सीने में होने वाला दर्द कई बार हार्ट अटैक का भी लक्षण होता है। ऐसे में इस परेशानी के होने पर तुरंत डॉक्टरों से सलाह लेकर इलाज कराना चाहिए। इसके लिए हार्ट बर्न और हार्ट अटैक के लक्षणों की जानकारी होना ज़रूरी है। Doctor बताते हैं कि हार्ट की आर्टरीज में ब्लॉकेज होने की वजह से दिल का दौरा पड़ता है। कई मामले में हार्ट अचानक कम काम करना बंद कर देता है, इससे Cardiac Arrest कहा जाता है। हार्ट अटैक और हार्ट बर्न के लक्षणों की पहचान ज़रूरी है। क्या है हार्ट बर्न? खाने के बाद कुछ लोगों को एसिड रिफ्लेक्स हो सकता है। इससे भोजन वापस नली में प्रवेश कर जाता है। हार्ट बर्न की वजह से जलन और छाती में दर्द होता है। इसको गैस का दर्द भी माना जाता है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि छाती में जलन या दर्द केवल एसिड रिफ्लेक्स से ही होता है। कई मामलों में सीने में दर्द हार्ट अटैक का लक्षण होता है। अगर समय पर इसकी पहचान न करें तो दिल का दौरा पड़ जाता है, जिससे मौत होने की आशंका रहती है। हार्ट अटैक और हार्ट बर्न को ऐसे पहचानें। अक्सर हार्ट बर्न खाने के बाद होता है। हार्ट बर्न वाला दर्द खाने के बाद ज़्यादा होता है, लेकिन हार्ट अटैक की वजह से सीने में दर्द किसी भी समय हो सकता है। हार्ट अटैक वाला दर्द सुबह के समय ज़्यादा होता है। हार्ट अटैक के दौरान न तो डकार आती है और न ही पेट में दर्द होता है, साथ ही उल्टी आने के मामले भी कम होते हैं, लेकिन हार्ट बर्न के दौरान ये तीनों परेशानियाँ हो सकती हैं। अगर सीने में दर्द के साथ पसीना आ रहा है, साथ ही सांस लेने में परेशानी है, तो तुरंत अस्पताल जाएँ। ये परेशानी हार्ट बर्न नहीं बल्कि हार्ट अटैक के कारण होती है। ऐसे में तुरंत लक्षण की पहचान कर इलाज कराएँ।
ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।